आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा C++ में exception handling क्या होते हैं ठीक है तो exception handling के को समझने के पहले पहले आप जाने errors क्या होते हैं देखें प्रोग्रामिंग करते हैं अगर आप तो वहाँ पे errors का होना या error का generate होना यह आम बात है तो error को दो parts में categorize कर सकते हैं एक syntactical होता ह यानि syntax error और दूसरा logical error होता है ठीक है तो अगर आप compile करते हैं और उसमें अगर कुछ errors generate होते हैं जैसे semicolon है semicolon का छोड़ जाना comma का छोड़ जाना spelling mistake है वगएरा तो यह सब syntax error है या फिर syntactical error है लेकिन अगर अगर आपका syntax error नहीं है आपने program run किया लेकिन output जो है आपका according to output जो आप चाहते हैं वो नहीं आ रहा है that means आपका कहीं ने कहीं logically errors है तो इस तरीके errors को हम लोग generally remove कर लेते हैं और दूर करते हैं लेकिन sometimes होता है क्या कुछ ऐसे cases होते हैं कुछ ऐसे abnormal cases होते हैं runtime में runtime में ऐसे cases या ऐसे errors generate होते हैं जिसको हम exception कहते हैं ठीक है तो अब यह जो है एक चीज़ धियान देना है कि मालने अगर आपने software develop कर लिया software को आपने बना लिया और उसके बाद आपने deployment भी कर लिया उसका लेकिन उसके बाद भी अगर error generate होता है तो हमें करना क्या है कि वैसे errors को हमें manage करना है वैसे errors को हमें क्या करना है manage करना है यानि कि हमें handle करना है ठीक है न तो वैसे errors को अगर हम handle कर लेते हैं तो उसको हम कहते है exception handling कहते हैं ठीक है तो exception handling जो है यह C++ का एक बहुत ही great feature है जो programmer को यह facility provide करती है कि आपका जो program है यह जो software है जिस C++ में बनाए गया है वो smoothly चले बिना errors के वज़े से बिना stop की बिना रुके तो आज की वीडियो में हम लोग सिखेंगे कि कैसे exceptional handling को हम लोग देखते हैं इसमें क्या क्या keywords यूज होते हैं कैसे errors को handle करते हैं सबसे पिलर definition की बात करते हैं definition आपके screen में exception handling में क्या होता आप देखें an exception is a problem that arises during the execution of a program जब program execute कर रहा है यानि program जब run कर रहा तो वहाँ पर यह जो exception है यह generate हो सकता है rise हो सकता है ठीक है उसके बाद देखें एक्सेप्शन प्रवाइड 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 वेड़ ट्रांसफर कंट्रोल फ्रॉम वन पार्ट आफ पर प्रोग्राम तो अनादर यानि अगर exception हो जाता है प्रवाइड होते हैं तो उसके वज़े से प्रवाइड को नहीं रुकना चाहिए बलके कंट्रोल जो है दुसरे पार्ट में चला जाना चाहिए और फिर एड़र वहाँ पर इजी ली हानल हो जाना चाहिए ठीक है इस फीचर के माध्य हम से और तीसरा जो आग देखें आप सब्सक्राइब से आखिर में इडि या फ्रास्सेट्व रन टाइमुर यानि एक्सेप्चन हैंडिं क्या है एक प्रसेश कि मेकानिजम एक टेक ठीक तरीका है जो क्या करता है है तो हैलल क्यानीकिल कर तो रसकुल का मिए दाऊ прот super लाग चानल करने के लिए आपफॉर्म एक् कोई भी तरह का problem कोई भी तरह का समयसिया नहीं आए अगर error generate होता है तो भी ठीक है इसके पहले आपने पढ़ा होगा कि अगर error आता है तो आपको प्रोग्राम नहीं करता लेकिन रन टाइम में इन केस को ऐसे exception आ जाते हैं जिसके वज़े से program नहीं रुकना चाहिए तो उसके लिए हम क्या करते हैं exception handling mechanism को apply करते हैं अपने programming में तो यह होगी basic definition अब इसकी कुछ keyword देखते हैं कि exception handling में कौन कौन से keyword यूज होते हैं exception handling जो है यहां पर देखें यह जो बनता है ठीरी keywords यूज होते हैं एक try है दूसरा catch यह तीसरा throw है यह तीन keyword का use करके हम exception handling mechanism को apply करेंगे programming में try that means error को detect किया जाएगा error को find जैसे error find होता है तो उसको throw किया जाएगा और throw करने के बाद catch जो होता है exception को catch करेगा और manage कर देगा handle कर देगा that means programming चलता रहेगा जैसे programming running programming को दोरान अगर error generate होते है एरर आ जाते हैं तो इस error को easily maintain handle कर लिया जाता है किसके दुआरा exceptional handling mechanism के दुआरा ठीक है आपको programming बताएंगे करके दिखाएंगे live तब आपको पूरा concept जो है clear हो जाएगा आज की वीडियो में theory पढ़ेंगे और फिर दुसरे पार्ट में इसका हम लोग जो programming देखेंगे अब एक diagram आपके सामनी हम बनाए हैं आप देखें अगर आप जो programming करते हैं उसको हम source code करते हैं यह आपका source code है source code को compile करते हैं तो हमारा जो output आता है output के दरमयान और source code के दोनों के बीच में अगर कोई error generate होता है तो उस errors को हम भेज देते हैं कहाँ पे handler function के पास ठीक है यानि यहाँ पे error आके यहाँ पे handle हो जाता है error के वज़ए से यह output में कोई problem नहीं होना चाहिए ऐसे नहीं के error हो गया तो फिर output नहीं दिखाएगा ऐसा नहीं यह अपना काम करते रहेगा और error जो generate होगा उसको हम इधर लाके यहाँ पे रख देरें और यह फिर यहाँ पे यह function होता है जो इसको handle कर लेगा यह diagram से आप समझ सकते हैं कि exceptional handling में errors को कैसे manage किया जाता है कैसे handle किया जाता है ठीक है आपको अब हम एक और diagram देखाते हैं जिसमें आपको और mechanism जो है इस topic का exceptional handling का topic का completely clear हो जाएगा यह देखें exception handling mechanism हलांकि इसको इसके बाद हम आपको programming दिखाएंगे पुरा life करके कैसे handle करते हैं exceptions को कैसे errors को handle करते हैं तो यह diagram आपको दिखा रहा है कि इसकी mechanism क्या है देखें जो programming करेंग उसम ब्लॉक में ब्लॉक होगा try block होगा catch block होगा तो try block में हम जो statements लिखेंगे जिससे हमें जो भी errors होगा वो क्या होगा उससे हमें मालूम चलेगा उसके बाद throw object के तुर हम क्या करेंगे exception को throw कर देंगे और यहां पर catch block होगा यह errors को यहां पर receive करेगा receive करने के बाद इसको handle कर लेगा ठीक है और फिर output वाला program जो easily चलता रहे तो इसको हम try block को हम क्या कहेंगे जो भी errors होगा उसके बाद हम यहां आ जाएंगे अगर को errors होगा तो यहां से throw होगा उसके बाद यहां catch block में यहां पर जो coding दोनों block में coding लिखी जाएगी ठीक है और यह सब coding कहीं काम है यहां पर भी statement यानि coding होगी और उसको बहुत ही easy way में handle कर लिया जाएगा और इसकों क समझ बाया होगा आप दूसरों को शेर करें और फिर next part का आप इंतिजार करें thank you very much